हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं इस केमिस्ट्री के वीडियो लेक्चर में some basic concept of chemistry chapter में हम लोग आज डिस्कस करेंगे कि कैसे हम किसी भी एटम्स हो, चाहे वो आयंस हो, चाहे कोई भी केमिकल स्पीसीज हो, उसके अंदर हम नंबर ऑफ electron, protons और न्यूट्रॉन्स कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे। ये सारे जो पॉइंट्स है ये हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। हम लोग क्या डिस्कस करेंगे कि इलेक्ट्रॉन का कैलकुलेशन कैसे करेंगे, हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे प्रोटॉन का कैलकुलेशन कैसे करेंगे, और हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे न्यूट्रॉन का कैलकुलेशन कैसे करेंगे। ये सारा जो कैलकुलेशन है, ये कैलकुलेशन हम लोग कहाँ पे करेंगे, किसी भी एटम्स में, किसी भी आयंस में, या कोई भी केमिकल स्पीसीज आपको दिया हो उसमें हम लोग ये कैलकुलेशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग calculation of electron, proton, neutron in an atom, ions और एनी केमिकल स्पीसीज। तो देखिए, हमें सबसे पहले क्या जानना होगा, ठीक है, अगर आपको electron proton निकालना है तो हमें यहाँ पे सबसे पहले जानना होगा रिप्रेजेंटेशन ऑफ एलिमेंट, ठीक है, आप कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, representation, representation of an element, of an element, ठीक है। देखिए, किसी भी एलिमेंट्स को आपको अगर रिप्रेजेंट करना है, ठीक है, तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, <clears throat> मान लीजिए कि कोई हमारे पास एक एलिमेंट है और ये एलिमेंट मान लेते हैं कि एक्स है। तो देखिए, इस एलिमेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें यहाँ पे दो टर्म, टू टर्म्स को यूज करना है। एक तो होता है जिसको हम बोलते हैं जेड और एक जो होता है जिसको हम बोलते हैं ए। देखिए, ए का क्या मतलब होता है और जेड का क्या मतलब है, इसको हम लोग समझेंगे। या तो आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, या तो आप कैसे लिख सकते हो, आप ऐसे जेड लिख के और आप एक्स लिख के और जेड इधर भी लिख सकते हो और इधर भी लिख सकते हो। तो ये एक रिप्रेजेंटेशन है किसी भी एलिमेंट्स को अगर आपको उसके एटॉमिक नंबर और उसके मास नंबर के साथ अगर आपको रिप्रेजेंट करना है तो हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। अब आइए इस बात को समझते हैं कि जो हमारा यहाँ पे, अ, जेड है, ठीक है, जेड किसी भी एलिमेंट का क्या बताता है, तो जेड किसी भी एलिमेंट का ये एटॉमिक नंबर बताता है, ठीक है, जेड इज एटॉमिक नंबर, ठीक है। और इसकी खासियत क्या होता है, ध्यान से समझेंगे, जेड नंबर हमेशा होल नंबर में होता है, ये कभी भी फ्रैक्शन नहीं हो सकता है, ठीक है, तो इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। दूसरा जो यहाँ पे पॉइंट है, दूसरा जो अपना पॉइंट है वो है ए, और ए को हम लोग क्या बोलते हैं, ए को हम लोग मास नंबर बोलते हैं। ए को हम लोग क्या बोलते हैं, मास नंबर हम लोग यहाँ पे बोलते हैं। तो ये दो टर्म जो है वो आपको आने चाहिए, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे एटॉमिक नंबर आपको लर्न होना चाहिए, ठीक है, सबका एटॉमिक नंबर आपको लर्न करना पड़ेगा और मास नंबर भी उसका क्या करना पड़ेगा, आपको लर्न करना पड़ेगा। ज्यादातर क्वेश्चन में हो सकता है कि आपको ये दिए गए हों, लेकिन कुछ-कुछ जो फेमस एलिमेंट्स होते हैं उनका मास नंबर और ये एटॉमिक नंबर आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब आइए समझते हैं कि हम कैसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है, हमारे पास हाइड्रोजन है, ठीक है, हमारे पास क्या है जी, हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन के लिए हम लोग अगर देखें तो हाइड्रोजन का जो जेड होता है वो कितना होता है, वन होता है, और ए भी इसका हम लोग यहाँ पे वन एज्यूम कर रहे हैं, one point zero zero something होता है, लेकिन हम यहाँ पे वन कंसीडर कर रहे हैं। तो सबसे पहले अगर आपको इसको रिप्रेजेंट करना है तो क्या करना चाहिए, सबसे पहले हाइड्रोजन एलिमेंट का सिंबल लिख दीजिए। तो हाइड्रोजन एटम का सिंबल कैसे लिखते हो आप, इस तरीके से लिखते हो, एच लिखते हो। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए जेड कहाँ है, जेड इसके पाँव में है, तो आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, वन लिख दीजिए, और यहाँ पे क्या लिख दीजिए आप, ए लिख दीजिए, वन लिख दीजिए, ठीक है। या तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, या अगर आप चाहो तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो। तो लेफ्ट साइड में आप एटॉमिक नंबर नीचे ए वन लिखिए और ऊपर भी आपको क्या लिखना है, वन लिखना है, ठीक है। तो ये कुछ रिप्रेजेंटेशन है, आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे आइए और भी कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, शायद आपको और अच्छे बेहतर तरीके से समझ में आए, ठीक है। देखिए अगर हम कुछ दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपके पास कार्बन है, ठीक है, तो कार्बन का कैसे आप रिप्रेजेंटेशन दीजिएगा, तो देखिए कार्बन का सिंबल हम लोग सी लिखते हैं, तो सी लिख दीजिए, और इसका जेड आपको कितना होता है, तो सिक्स होता है, और इसका ए कितना होता है, तो ये इसका कितना होता है जी, ट्वेल्व होता है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, सिक्स जो है जेड है, तो जेड को कहाँ लिखना होता है, नीचे, और ए को कहाँ लिखना होता है, ऊपर। या तो आप ऐसे लिख दीजिए, या अगर आप चाहें तो आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। देखिए बहुत आसान तरीका है, यहाँ पे आपने सी लिख दिया, अब राइट साइड में अगर लिखना चाहते हैं तो यहाँ सिक्स लिख दीजिए और यहाँ पे क्या लिख दीजिए, ट्वेल्व लिख दीजिए, ठीक है। और भी चलिए देखते हैं, और भी आपके पास एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपके पास क्या है जी, हीलियम है, ठीक है, आपके पास क्या है, हीलियम है। तो हीलियम के लिए अगर मैं जेड की वैल्यू बोलूं तो जेड की वैल्यू कितना होता है, टू होता है, और ए की जो वैल्यू है वो कितना होता है जी, फोर होता है। अब आप किसी भी एलिमेंट्स को जब भी आप उसको उसके एटॉमिक मास और, अ, मास नंबर के साथ रिप्रेजेंट करते हैं तो सबसे पहले उसका आप सिंबल लिखते हैं। तो हमने हीलियम का सिंबल लिख दिया, ठीक है। हम दो तरीके से इसको लिख सकते हैं, तो हमने ऐसा कर दिया। तो करना क्या है, एक बार यहाँ लिख लीजिए टू नीचे और इधर क्या लिख दीजिए फोर, या इसी को अगर लिखना है तो यहाँ लिखिए टू और यहाँ पे क्या लिख दीजिए फोर, ठीक है। तो देखिए यहाँ से आपको ये बातें समझ में आ जानी चाहिए कि अगर कोई भी क्वेश्चन यहाँ से दिया जाए on the basis of representation तो आप आसानी से यहाँ पे इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन दे रहा हूँ, ठीक है, आपको बताना है find Z and A in the following, in the following, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फाइंड क्या करना है, आपको बताना है कि इसमें से जेड और ए क्या होगा। तो देखिए अगर मैं आपको एग्जाम्पल दिया, यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख दिया सी ट्वेल्व और यहाँ पे लिख दिया फोर्टीन, तो बताइए कि इसका जेड क्या होगा और इसका ए क्या होगा। तो देखिए किसी भी एटम को अगर आप रिप्रेजेंट करते हैं तो नीचे जेड लिखते हैं और ऊपर ए लिखते हैं। तो बताइए इसमें नीचे क्या है, तो नीचे जेड है, तो जेड कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। अब बताइए ऊपर क्या है, तो ऊपर ए है, तो ए कितना हो गया, तो ए आपका फोर्टीन हो गया, ठीक है। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी अगर आपको इस तरीके से सिंबल दिया जाए और आपको पूछा जाए डायरेक्ट, तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। ये पॉइंट आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आइए हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। अब देखिए आइए कुछ और हम लोग कुछ मीनिंग समझने की कोशिश करते हैं और यहाँ पे आपको पता चलेगा कि जो भी रिप्रेजेंटेशन दिया है इसको हम लोग किस तरीके से समझें। जैसे देखिए मैं यहाँ पे एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि देखिए कोई भी अगर आप एलिमेंट ले रहे हैं, मैं यहाँ पे इसको एक्स ले रहा हूँ और यहाँ पे जेड ले रहा हूँ और यहाँ पे क्या ले रहा हूँ, ए ले रहा हूँ। या तो आप ऐसे लिख सकते हो या तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो, इधर जेड लिख सकते हो और इधर क्या लिख सकते हो, ए लिख सकते हो। अब देखिए ऐसा अगर आपको कोई प्रेजेंटेशन दिया गया है, इस तरीके से कोई सिंबलाइज सिंबल आपको यहाँ पे दिया गया है, इसका क्या मतलब हुआ कि यहाँ पे जो भी आपके इसके बारे में जो बताया जा रहा है इस पे कोई चार्ज नहीं है। क्या है जी, कोई चार्ज नहीं है। यानी इस तरीके का जब भी आपको कोई भी रिप्रेजेंटेशन मिले और उस पर कुछ भी दिखाई ना दे, सिर्फ जेड और ए है लेकिन उस पर कोई चार्ज नहीं दिखाई दे, तो ऐसे कंडीशंस में आपको एज्यूम करना है कि ये कैसा है, ये आपका न्यूट्रल रहेगा जी। कैसा रहेगा, न्यूट्रल रहेगा। न्यूट्रल आपको क्या मतलब होता है ये हम लोग समझेंगे। तो जो एटम्स होता है, एटम्स की अगर बात करोगे तो एटम्स जनरली कैसा होता है, न्यूट्रल होता है। अब न्यूट्रल होने के पीछे क्या रीजन है, देखिए न्यूट्रल होने के पीछे रीजन है कि यहाँ पे जो चार्ज है, नेट चार्ज जो आपको आएगा वो जीरो आएगा। अब देखिए थोड़ा सा एटम की बात करें तो एटम के अंदर हमारे पास एक नेगेटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पार्टिकल्स होता है, एक हमारे पास पॉजिटिव पार्टिकल्स होता है जिसको बोलते हैं प्रोटॉन, और एक होता है न्यूट्रॉन जिस पे कोई चार्ज नहीं होता है। इस पे हम लोग चार्ज क्या मान के चलते हैं, इसका चार्ज हम लोग जीरो मान के चलते हैं। इसका चार्ज हम लोग क्या मान के चलते हैं, जीरो, ठीक है। तो आप बताइए कि अगर आपको एटम्स के अंदर चार्ज की बात करनी होगी तो एटम्स के अंदर दो चार्ज पार्टिकल्स हैं, एक जो है वो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स है और एक जो है वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स है। तो अगर एटम न्यूट्रल है, इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि इस एटम के अंदर आपका जो टोटल पॉजिटिव चार्ज का जो मैग्नीट्यूड है, ठीक है, टोटल पॉजिटिव चार्ज का जो मैग्नीट्यूड है वो आपको इक्वल है किसके, टोटल नेगेटिव चार्ज के, टोटल नेगेटिव चार्ज के मैग्नीट्यूड के इक्वल है, ठीक है। यानी यहाँ पे total positive charge total negative charge के इक्वल है, इसलिए यहाँ पे जो नेट चार्ज आपको आएगा, net charge on an atom अगर आएगा तो वो क्या हो जाएगा, वो आपको जीरो कहलाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पे एटम के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होते हुए भी नेट चार्ज अगर आप निकालने चलते हैं तो एटम्स जो होता है उसके ऊपर नेट चार्ज कैसा रहेगा, जीरो रहेगा।
ठीक है, तो देखिए ऐसे कंडीशंस में आपको क्या सोचना है। जब ऐसा कंडीशंस हो, जब ऐसा कंडीशंस हो कि एटम्स न्यूट्रल कंडीशंस में होता है, तो यहाँ पे जेड जो होता है वही पी के इक्वल होता है और वही आपको किसके इक्वल होता है, ई के इक्वल होता है। ये पॉइंट अब अपने को याद रखना है जी। ये किसके लिए यूज करना है, ये कंडीशंस किसके लिए होता है, this is for neutral atom, this is for neutral atom. अगर आपके पास कोई भी न्यूट्रल एटम है, कोई भी आपके पास क्या है जी, न्यूट्रल एटम है, तो न्यूट्रल एटम में जो उसका जेड है वही उसका प्रोटॉन है और वही उसका क्या है जी, इलेक्ट्रॉन है। ये बात अपने को समझ में आया, नहीं समझ में आया तो आइए एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं, लेकिन ये कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। <clears throat> जैसे मान लीजिए कि हमारे पास क्या है जी, हाइड्रोजन है, और हाइड्रोजन के लिए यहाँ पे वन दिया गया है और यहाँ पे क्या दिया गया है, वन दिया गया। तो यहाँ से आप क्या जान गए कि हाइड्रोजन का जो जेड होगा वो कितना होगा, वन होगा, बिल्कुल सही। हाइड्रोजन का जो ए होगा वो कितना होगा, वन होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ हाइड्रोजन के ऊपर कोई चार्ज दिखाया नहीं गया है, यानी हाइड्रोजन क्या है जी, न्यूट्रल है। तो अगर मैं यहाँ पे प्रोटॉन की बात करूँ तो प्रोटॉन ही तो क्या होगा, जेड होगा, यानी प्रोटॉन की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। और मैं अगर इलेक्ट्रॉन की बात करूँ तो इलेक्ट्रॉन ही क्या है जी, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का नंबर प्रोटॉन के नंबर के इक्वल होगा, यानी यहाँ पे आपका क्या है जी, वन है, ठीक है। यानी अगर कोई भी आपके पास एटम न्यूट्रल होता है तो न्यूट्रल के कंडीशंस में अगर उसमें प्रोटॉन निकालना है तो आप उसका जेड देख लीजिए, जो उसका जेड होगा वही उसका प्रोटॉन होगा और वही उसका क्या होगा जी, इलेक्ट्रॉन होगा। तो ये पॉइंट जो है ये आपको याद रखना है। तो इस पॉइंट के लिए आप यहाँ पे क्या कर लीजिए, स्टार लगा लीजिए। ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको किसी भी एटम के अंदर क्या करना है, अगर वो न्यूट्रल है, अगर कोई भी एटम आपका न्यूट्रल है तो सीधा सीधा ये समझ लीजिए कि न्यूट्रल एटम के लिए यहाँ पे मैं फिर से लिख दे रहा हूँ कि अगर आपका एटम्स कैसा है, न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल एटम के लिए आपका जो उसका एटॉमिक नंबर होगा, जो उसका क्या होगा, एटॉमिक नंबर होगा, वही उसका क्या होगा जी, नंबर ऑफ प्रोटॉन होगा, ठीक है, वही उसका नंबर ऑफ प्रोटॉन होगा और वही उसका क्या हो जाएगा जी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट को आपको याद रखना है, ये कॉन्सेप्ट आपको हेल्पफुल होगा किसके लिए, जब भी कोई भी एटम्स आपको दिया जाए तो वहां पे आपको ये कैलकुलेट करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक, एक फॉर्मूला और आपको यहाँ पे मिलता है और वो मिलता है एटॉमिक मास का। तो देखिए जो एटॉमिक मास ए होता है, ए इक्वल होता है किसके, नंबर ऑफ प्रोटॉन और आपका नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। अगर जितना प्रोटॉन है और जितना न्यूट्रॉन है, इन दोनों को अगर आप ऐड कर देते हैं तो आप क्या पाइएगा कि वहां पे उसमें क्या बदल जाएगा, वो क्या मिल जाएगा आपको, तो उसका एटॉमिक नंबर मिल जाएगा, सॉरी एटॉमिक मास नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। यानी हमारे पास यहाँ पे दो फॉर्मूला, देखिए ये किसी भी, ये किसी स्पीसीज के लिए अप्लाई करना है, चाहे वो न्यूट्रल हो चाहे वो चार्ज हो कुछ भी, लेकिन ये जो कंडीशन है ये सिर्फ न्यूट्रल के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। ये आप कहीं भी यूज कर सकते हैं ऑलवेज, ठीक है, ये आप हमेशा यूज कर सकते हैं, जहां भी मन करे वहां भी यूज कर सकते हैं। यानी अगर कोई एटम है उसमें भी ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, ठीक है, अगर कोई आयन है उसमें भी ये फॉर्मूला आपको क्या कर सकते हैं जी, यूज कर सकते हैं। तो ये आपको घबराने की यहाँ पे बात नहीं है, लेकिन ये वाला जो फॉर्मूला है ये सिर्फ आप न्यूट्रल एटम के लिए ही कंसीडर करेंगे। I hope इतनी बातें आपको समझ में आ गई। यानी आइए हम इस दो फॉर्मूला को लेके कुछ कैलकुलेशन करते हैं हम लोग, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमने क्या देख लिया कि अगर हमारे पास कोई न्यूट्रल एटम है, ठीक है, हमारे पास क्या है जी, न्यूट्रल एटम, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फॉर न्यूट्रल एटम, अगर आपके पास कोई न्यूट्रल एटम है तो न्यूट्रल एटम के लिए, ठीक है, जो न्यूट्रल एटम है उसके लिए जो हम लोग फॉर्मूला यूज करते हैं वो फॉर्मूला यूज करते हैं Z equals to P and P equals to E, ठीक है। ये तभी यूज करना है जब आपका एटम्स क्या हो, न्यूट्रल हो। दूसरा फॉर्मूला अगर आप देखिएगा तो ये हमेशा आप यूज कर सकते हैं फॉर, फॉर एनी स्पीसीज, ठीक है, किसी भी स्पीसीज के लिए, चाहे वो एटम हो चाहे वो आयंस हो, ठीक है, ये ध्यान रखिए, चाहे वो क्या हो, एटम हो तो भी आप इसको यूज कर सकते हो, चाहे वो आयंस हो। अब आयंस क्या होते हैं इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, उसके लिए भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, ठीक है। क्या यूज करना है आपको, तो यहाँ पे आपको यूज करना है A equals to number of proton plus number of neutron, ठीक है। तो ये आपको यूज करना है, ठीक है, कहीं भी, ऑलवेज, कहीं भी आप इसको कहीं भी यूज करिए, कहीं भी जहां भी आपको लगता है, जहां भी आपसे पूछा जा रहा है कि आप वहां पे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन बताइए, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन बताने के लिए इस फॉर्मूले को आप यूज कर सकते हैं। तो ये दो जो है आपके गोल्डन फॉर्मूले हैं जो आपको हेल्प करेंगे कहीं भी electron, proton और न्यूट्रॉन्स को क्या करने, कैलकुलेट करने में, ठीक है। आइए अब हम समझते हैं कि अगर कोई भी क्वेश्चन दिया गया है तो कैसे हम लोग अप्रोच करेंगे उसको। तो देखिए यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिख रहा हूँ, find number of electron, proton and neutron, and neutron, ठीक है। आपको ये फाइंड आउट करना है in the following, in the following, ठीक है। आपको जो भी, अ, एग्जाम्पल नीचे दिए गए हैं उसमें आपको क्या करना है जी, फाइंड आउट करना है। तो चलिए फर्स्ट एग्जाम्पल हम लोग ले रहे हैं और फर्स्ट एग्जाम्पल में हम ले रहे हैं हाइड्रोजन, ठीक है। और यहाँ पे आपको सिंबल दे दिया गया है, ये वन है और ये आपका क्या है जी, वन है। तो देखिए सबसे पहले आप चेक कर लेंगे कि एटम कैसा है। तो देखिए ये एटम आपका कैसा है जी, ये आपका न्यूट्रल है, इस पर कोई भी चार्ज नहीं दिया गया है, पहली बात ये देख लीजिए। तो जब ये न्यूट्रल है तो मैं क्या जेड को पी लिख सकता हूं और पी को ई लिख सकता हूं, और बता दीजिए यहाँ पे वैल्यू कितना है, वन है। यानी आप यहाँ पे जेड की वैल्यू पता कर लिए कि जेड की वैल्यू कितनी है, वन है। तो बताइए प्रोटॉन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगा। और आप बताइए न्यूट्रो इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ये अपने को क्लियर हो गया। अब आपको क्या बताना है, अब आपको यहाँ पे बताना है कि न्यूट्रॉन क्या होगा, ठीक है। तो देखिए आप क्या जानते हो, यहाँ पे अगर मुझे न्यूट्रॉन कैलकुलेट करना होगा, ध्यान से देखिए, अगर मुझे यहाँ न्यूट्रॉन कैलकुलेट करना होगा तो क्या मैं इसको ए माइनस पी नहीं लिख सकता हूँ, हाँ या ना? क्या आप इसको ए माइनस पी लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अब डायरेक्ट न्यूट्रॉन लिखूं तो न्यूट्रॉन कैसे लिखूंगा, ए और माइनस क्या लिखूंगा, पी। अब बताइए ए का वैल्यू क्या है, वन है, और पी का वैल्यू कितना है, वन है, तो फाइनली आपका जीरो हो जाएगा। यानी पूरे पीरियोडिक टेबल में ये एक इकलौता ऐसा एलिमेंट है जिसके पास न्यूट्रॉन एब्सेंट है। यानी इसमें आप क्या देखोगे कि इसमें आपके पास एन की जो वैल्यू है, न्यूट्रॉन की जो वैल्यू है, वो आपका क्या होगा जी, जीरो होगा। ये इकलौता ऐसा एलिमेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। हाइड्रोजन एक इकलौता एलिमेंट है जिसमें क्या है जी, जिसमें न्यूट्रॉन नहीं है, ठीक है। तो ये पॉइंट अपने को ध्यान रखना है। चलिए आइए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। अब मान लीजिए आपके पास हीलियम है और इसको दिया गया यहाँ जेड इसका टू है और ऊपर इसका फोर दिया गया। अब देखिए आपको ये बात पता कर लेना है कि क्या इस पे कोई चार्ज है क्या नहीं है। देखने से यहाँ पे कुछ भी नहीं लग रहा है, यानी आपका क्या है जी, न्यूट्रल है। और जब न्यूट्रल है तो न्यूट्रल के लिए हमारे पास क्या है जी, तो न्यूट्रल के लिए हमारे पास ये फॉर्मूला है Z equals to P equals to E। और बता दो बता दो जेड की वैल्यू कितनी है, टू है। यानी यहाँ पे जेड की वैल्यू आपके पास कितना है, टू है। प्रोटॉन की वैल्यू कितनी है जी, टू है। और इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितनी है, टू है। बहुत अच्छा। तो क्या आप यहाँ पे न्यूट्रॉन बता सकते हो? बिल्कुल बता सकते हैं। कैसे? ए माइनस क्या करोगे, पी, और ए की वैल्यू आपको दिया गया फोर माइनस पी की वैल्यू दिया है टू, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, टू। आइए नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, आपको और बेहतर समझ में आएगा, ठीक है, बेहतर आपको आपका और भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए थर्ड एग्जाम्पल ले रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो थर्ड एग्जाम्पल में आप क्या देख रहे हैं, आपके पास है लिथियम, ठीक है। लिथियम का जेड थ्री होता है और इसको मैं यहाँ पे सिक्स ले रहा हूँ। देखिए यहाँ पे इसका जो वैल्यू होता है सिक्स पॉइंट नाइन होता है, तो मैं यहाँ पे सेवन लेता हूँ, ठीक है, सेवन ले लीजिए। अब आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है, क्या फाइंड आउट करना है जी, तो आपको फाइंड आउट करना है electron, proton, neutron, ठीक है। तो देखिए जी, आप सबसे पहले चेक करिए कि ये कैसा स्पीसीज है, तो ये है आपका न्यूट्रल, ठीक है। जब ये न्यूट्रल है तो सीधा सीधा आपको क्या चाहिए कि भाई जेड ही प्रोटॉन होता है और जितना प्रोटॉन होता है उतना ही इलेक्ट्रॉन होता है। यानी आप यहाँ पे जेड की वैल्यू निकालिए तो जेड की वैल्यू कितनी होगी, थ्री। आप यहाँ प्रोटॉन की वैल्यू कैलकुलेट करिए तो जेड ही प्रोटॉन है, यहाँ पे थ्री, और जितना प्रोटॉन है उतना ही आपके पास क्या है जी, इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन भी आपके पास थ्री है, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि आप यहाँ पे क्या निकालिए, न्यूट्रॉन निकालिए, तो न्यूट्रॉन के लिए आप फॉर्मूला जानते हो, मास नंबर माइनस जेड भी लिख सकते हो या प्रोटॉन नंबर भी लिख सकते हो। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, सेवन माइनस थ्री और इक्वल्स टू फोर। अब देखिए यहाँ पे आप क्या बोल रहे हो कि ये न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल कैसे है, तो आप देखिए यहाँ पे अगर आप इस पे नेट चार्ज निकालते हैं तो नेट चार्ज कैसे निकालोगे, तो नेट चार्ज निकालने के लिए यहाँ पे आप प्रोटॉन कितना है और न्यूट्रॉन कितना है, तो देखिए प्रोटॉन पे पॉजिटिव
प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव, टोटल सम करेंगे आप तो यहाँ पे आप देखेंगे।
तो कितना हो गया, जीरो हो गया। तो आपको यहाँ पे ये बात समझ में आ गई कि आप यहाँ पे कैसे चार्ज निकाल सकते हो, किसी पे भी चार्ज कैसे निकाल सकते हो। तो I hope कि आपको ये एग्जांपल देख के ये बातें समझ में आ गई होगी कि किसी भी एटम्स के अंदर अगर आपको इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन्स निकालना है तो सबसे पहले आप चेक करोगे कि क्या वो न्यूट्रल है। अगर न्यूट्रल है तो आपको वहां पे क्या करना है कि Z equals to P equals to E करना है, ठीक है। तो वहां से आपको जेड मिल गया, पी मिल गया और इलेक्ट्रॉन मिल गया। और न्यूट्रॉन निकालने के लिए आप यहाँ से फॉर्मूला ड्राइव कर लीजिए, तो N equals to A minus P भी लिख सकते हो, या अगर आप चाहो तो आप इसको क्या लिख सकते हो, आप इसको लिख सकते हो ए माइनस जेड भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों फॉर्मूला आप यूज कर सकते हो, क्योंकि प्रोटॉन का जितना नंबर है वही जेड का भी नंबर है, यानी जेड जितना है वही क्या है जी, प्रोटॉन है। तो इस तरीके से आप आसानी से क्या कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो।
अब देखिए, अब आप इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की जो बात कर रहे हैं वो एटम के अंदर तो कैलकुलेट कर ही सकते हैं, लेकिन अगर आप मॉलिक्यूल्स के अंदर भी कैलकुलेट करना चाहें तो कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आइए उस पर क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। आपको लिखना है find number of electrons, protons and neutrons and neutrons in the following species, in the following chemical species. तो <clears throat> आइए अब देखिए, हम लोग यहाँ पे अब मॉलिक्यूल्स की बात करने जा रहे हैं। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि आपके पास H two molecules है, ठीक है, तो H two molecules की अगर आप बात करेंगे तो H two molecules में कितना हाइड्रोजन होगा, तो इसमें दो हाइड्रोजन होगा, हाँ या ना। इसमें कितना हाइड्रोजन होगा जी, दो हाइड्रोजन होगा। तो पहले आप चेक कर लो कि इस पे कोई चार्ज है क्या, तो नहीं है। यहाँ पे ये चार्ज देख रहे हो तो नहीं है, यानी ये कैसा है जी, न्यूट्रल है, ठीक है। अब आपको ये बात आना चाहिए कि इसका एटॉमिक नंबर और इसका मास नंबर, इसका एटॉमिक नंबर, इसका मास नंबर, ठीक है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे जेड निकालूं तो जेड कितना है, वन है। पी निकालूं तो पी कितना है जी, वन है। और ई निकालूं तो ई कितना है, वन है। उसी तरीके से जेड यहाँ पे कितना है, वन है। पी कितना है आपका, वन है। और आपका ई कितना है, तो ई भी आपका वन है। आपको यहाँ पे क्या निकालना है, यहाँ पे एन निकालो तो एन आपका जीरो है और यहाँ भी एन आपका क्या है जी, जीरो है। तो अगर आप इन दोनों के अंदर, इन दोनों के अंदर, यानी यही तो दोनों मिलके एच टू दे रहे हैं, यही दोनों मिलके क्या दे रहे हैं, एच टू दे रहे हैं। तो अगर मुझे एच टू के अंदर इलेक्ट्रॉन निकालना है, प्रोटॉन निकालना है, तो इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, आपको ऐड करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे प्रोटॉन कितना हो जाएगा बता दो, प्रोटॉन टू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। यहाँ पे अगर आपको इलेक्ट्रॉन की बात करनी है तो इलेक्ट्रॉन कितनी हो जाएगी, तो इलेक्ट्रॉन इक्वल्स टू टू हो गया। और न्यूट्रॉन जो जीरो है तो न्यूट्रॉन यहाँ भी क्या रहेगा आपका, जीरो ही रहेगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो जो भी मॉलिक्यूल्स है उसके इंडिविजुअल एटम्स के अंदर कि आप क्या कर लीजिए, कैलकुलेशन कर लीजिए, और वहां पे देखिए किसी भी एटम का जो जेड होता है वो फिक्स होता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन एटम का जब जेड पूछा जाए तो वहां पे हम लोग इसको हमेशा क्या बोलेंगे, वन बोलेंगे। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो एटॉमिक नंबर जब भी आपको किसी भी, अ, स्पीसीज में पूछा जाएगा तो एटॉमिक नंबर हम लोग सिर्फ किसका लेते हैं, हम लोग एटॉमिक नंबर एटम्स के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो मॉलिक्यूल्स में हम लोग प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन्स की हम लोग बात करेंगे, तो वो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा इस चीज़ को। चलिए दूसरा एग्जाम्पल हम देख रहे हैं। अगर मान लीजिए कि आपके पास एच टू ओ मॉलिक्यूल दिया गया है, क्या दिया गया है, एच टू ओ मॉलिक्यूल दिया गया है। तो अब आप यहाँ पे क्या करोगे, आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पे कितना एटम है। देखो एच एटम कितना है, दो है, और एक क्या है जी, ऑक्सीजन है, ठीक है। अब इनको आपको अपने आप से सजा लेना है, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन। इसका कितना होता है जी, एट होता है यहाँ पे, और ऊपर कितना होता है, सिक्सटीन होता है, ठीक है। अब देखिए ये है कैसा, इस पर कोई चार्ज तो दिख नहीं रहा है आपको, तो जब चार्ज नहीं दिख रहा है तो आप इसको क्या बोलोगे, आप इसको बोलोगे न्यूट्रल, आप इसको क्या बोलोगे, न्यूट्रल। तो जब न्यूट्रल है ये, तो न्यूट्रल है ये, तो जेड तो आप निकाल लो, जेड इसका वन है, और जेड जितना वन वही उसका प्रोटॉन है, और वही उसका क्या है जी, इलेक्ट्रॉन है। और यहाँ पे न्यूट्रॉन तो जीरो होता है हाइड्रोजन के केस में, अभी हमने ऊपर देखा। यहाँ देखो जेड कितना है, वन है, यहाँ पे प्रोटॉन कितना है, वन है, इलेक्ट्रॉन कितना है जी, वन है, और न्यूट्रॉन कितना है जी, जीरो है।
अब देखो यहाँ पे जेड की वैल्यू कितनी है, एट है। यहाँ पे प्रोटॉन की वैल्यू कितनी है जी, एट है। इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितनी है, एट है। न्यूट्रॉन की वैल्यू कितनी है, तो सिक्सटीन और माइनस एट तो कितनी है जी, एट है। अब आप क्या करोगे, अब इसमें आपको इन सारे प्रोटॉन के को ऐड करना है, सभी प्रोटॉन को क्या करना है, ऐड करना है। तो जब सारे प्रोटॉन को ऐड करोगे तो आपको यहाँ पे प्रोटॉन मिल जाएगा कितना, one plus one plus eight कितना हो गया, टेन, ठीक है जी। अब यहाँ पे अगर आप इलेक्ट्रॉन ऐड करोगे तो यहाँ से देखो इलेक्ट्रॉन को ऐड कर लो, इलेक्ट्रॉन कितना है आपके पास, इलेक्ट्रॉन है one plus one plus eight कितना हो गया, टेन। और उसी तरीके से अगर आपको यहाँ पे न्यूट्रॉन बोला जाए तो zero plus zero plus eighteen, eighteen नहीं ना, एट होगा जी, ये बात देखिए ये एट होगा, <clears throat> eight होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या कर लीजिए, एट कर लीजिए, ठीक है। तो ये सारी जो बातें हमने की, ये सारी बातें हमने किसमें कर ली, एच टू ओ मॉलिक्यूल्स में। तो एक एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के अंदर अगर आप देखोगे तो एक एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के अंदर आपको दस प्रोटॉन, ठीक है, दस इलेक्ट्रॉन और आपके पास एट क्या है जी, न्यूट्रॉन आपको मिलेंगे। तो I hope आप इस बात को समझ गए होंगे। आइए एक दो एग्जाम्पल और लेते हैं और फिर आपको समझाते हैं। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर थ्री लेते हैं। मान लीजिए कि आपके पास कार्बन मोनोऑक्साइड है, सीओ है, ठीक है जी। अब इसमें अगर आपसे पूछा जाए कि electron proton neutron निकालिए तो कैसे निकालिएगा, तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि है क्या। तो भाई इस पर तो कोई चार्ज है नहीं, तो ये आपका न्यूट्रल हो गया, हाँ या ना। अब इसको फिर वैसे ही ब्रेक कर दो, इसमें एक कार्बन का एटम है और एक किसका एटम है जी, ऑक्सीजन का एटम है। अब कार्बन के बारे में आपको मालूम है कि नीचे सिक्स होता है और ऊपर ट्वेल्व होता है, नीचे एट होता है और इधर कितना हो जाएगा, सिक्सटीन होता है। अब देखिए यहाँ पे अगर जेड की बात करोगे तो जेड कितना है, सिक्स है, कोई चार्ज नहीं है तो जो जेड होगा वही पी होगा। हालाँकि हमेशा जेड पी के इक्वल ही होता है ऑलवेज, ये याद रखिएगा। यहाँ पे Z equals to P always, ये हमेशा चलेगा, ऑलवेज याद रखिएगा, ये ऑलवेज, ठीक है, इसमें कोई भी आपको सोचने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जेड और पी हमेशा इक्वल होंगे ऑलवेज, ठीक है। इस बात को फिर से मैं मेंशन करूंगा। इलेक्ट्रॉन न्यूट्रल होने के चलते जितना प्रोटॉन है उतना ही होगा। न्यूट्रॉन निकालिए तो ट्वेल्व माइनस सिक्स करिए तो सिक्स हो गया। न्यूट्रॉन कैसे निकालते हो, ए माइनस पी, तो निकाल लीजिए। उसी तरीके से आप यहाँ पे देखिए क्या आ गया आपके पास, जेड की वैल्यू एट हो गई, प्रोटॉन की वैल्यू कितनी होगी, एट हो गई, इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितनी होगी, एट हो गई, और न्यूट्रॉन की वैल्यू कितनी होगी, एट हो गई। अब आपको टोटल निकालना है जी, तो टोटल कैसे निकालो, इन दोनों को ऐड कर दो, तो प्रोटॉन सी सी ओ में कितना हो गया, सिक्स एंड एट कितना हो गया, फोर्टीन। अगर इलेक्ट्रॉन की बात करोगे तो ये कितना हो गया, सिक्स प्लस एट कितना हो गया, फोर्टीन। और अगर न्यूट्रॉन की बात करोगे तो सिक्स प्लस एट कितना हो गया, फोर्टीन। यानी आपको सीओ में आपको प्रोटॉन फोर्टीन है, इलेक्ट्रॉन फोर्टीन है और आपका क्या है जी, न्यूट्रॉन फोर्टीन है। तो I hope आपको कोई भी मॉलिक्यूल्स अगर ऐसा दिया रहे तो उस मॉलिक्यूल के अंदर आप कैलकुलेट कर सकते हो। आइए और एग्जाम्पल देखते हैं, हमें एग्जाम्पल्स का बहुत प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपके पास सी ओ टू है, क्या है जी, सी ओ टू है। तो देखिए सी ओ टू पे कोई चार्ज है नहीं, तो ये कैसा है, ये न्यूट्रल है, ठीक है। अब बताइए न्यूट्रल है तो ये किस एटम से मिलकर बना होगा, तो देखिए ये कार्बन से मिलकर बना है और दो ऑक्सीजन एटम से मिलकर बना है, हाँ या ना।
जवाब दे दो। तो आप क्या देख रहे हो कि इसका सिंबल सी के साथ आप सिक्स और ऊपर ट्वेल्व लिखोगे, इसका एट और ऊपर सिक्सटीन लिखोगे, इसका भी एट और ऊपर क्या लिखोगे, सिक्सटीन लिखोगे, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हो, न्यूट्रल एटम में हमने क्या देखा था कि भाई जेड यहाँ पे आपका सिक्स है और जितना जेड होता है उतना ही पी होता है, ये हमेशा के लिए आपको याद रखिए। और न्यूट्रल होने के चलते जितना पी होगा उतना ही इलेक्ट्रॉन होगा, ये बात याद रखिए। लेकिन न्यूट्रॉन्स निकालने के लिए आप ए माइनस क्या करोगे, पी करोगे, तो ये आपका सिक्स हो गया। अब इन दोनों के लिए मैं एक ही जगह कैलकुलेशन कर रहा हूँ और दो से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा जी, ठीक है, क्योंकि एक का कैलकुलेट करके दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा, या अगर आप चाहते हैं तो वन बाई वन कैलकुलेट कर लीजिए। जेड का वैल्यू कितना है जी, एट है, यहाँ भी जेड का वैल्यू कितना है, एट है, तो पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। पी का वैल्यू यहाँ भी कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। ई का वैल्यू बताओ, एट होगा। ई का वैल्यू यहाँ बताओ, एट होगा। एन का वैल्यू कितना होगा, एट होगा। एन का वैल्यू कितना होगा, एट होगा, ठीक है। अब इन सबको ऐड कर दो, तो अगर आपको इस सी ओ टू में निकालना है कि भाई प्रोटॉन कितना है, तो प्रोटॉन कितना है जी, six plus eight plus eight, तो बाईस हो गया, ठीक है जी। उसी तरीके से इलेक्ट्रॉन निकालो, six plus eight plus eight, ये भी बाईस हो गया। और न्यूट्रॉन निकालो, आपको कितना हो गया, six plus eight plus eight equals to twenty two. चलिए अब हम लोग एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, और बहुत आसान है एग्जाम्पल, इसमें आप कैलकुलेट कर सकते हो। जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक मॉलिक्यूल्स है, एनओ मॉलिक्यूल्स है, ठीक है। अब देखो एनओ मॉलिक्यूल्स में हम कोई चार्ज नहीं दे रहे हैं, ठीक है, ये न्यूट्रल मान के चल रहे हैं हम, इसको कैसे मान के चल रहे हैं, एनओ टू ले लेते हैं, ठीक है, एनओ टू ले लेते हैं, ठीक। अब देखिए एनओ टू कैसा मॉलिक्यूल है, तो ये आपका न्यूट्रल है, कैसा है जी, ये जरूर जानना है कि भाई इस पर चार्ज है कि नहीं। अब ये बना कैसे होगा, तो एक नाइट्रोजन एटम के मिलने से और दो ऑक्सीजन एटम के मिलने से ये बना होगा, हाँ या ना। अब देखिए यहाँ पे अब आपको धीरे धीरे कैलकुलेशन को फास्ट करना है, ठीक है। तो ये आपका सेवन है, ये आपका फोर्टीन है, ये आपका एट है, ये आपका सिक्सटीन है, ये आपका एट है, ये आपका सिक्सटीन है। तो देखिए मैं अब यहाँ पे एक के साथ दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो यहाँ पे देखिए जेड का वैल्यू कितना होगा, एट होगा, पी का वैल्यू कितना होगा, एट होगा, एक तो दो से मल्टीप्लाई कर लो तो सिक्सटीन हो गया। देखिए दो से इसलिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं क्योंकि हमने दो एटम लिया है, ठीक है। तो एक में निकाल के और नंबर ऑफ एटम से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इलेक्ट्रॉन कितना हो गया, तो चार्ज नहीं है तो एट इंटू टू कर दीजिए तो सिक्सटीन हो गया। न्यूट्रॉन कितना हो गया, न्यूट्रॉन हो गया एट, कितना एटम ले रहे हो, दो, तो ये आपका सिक्सटीन हो गया। यहाँ पे जेड की वैल्यू कितनी है जी, सेवन है, तो प्रोटॉन कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। न्यूट्रॉन कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो अब इसमें आप ऐड कर दो, प्रोटॉन इक्वल्स टू कितना लिखोगे, सेवन प्लस सिक्सटीन, इसको ऐड करके लिख लीजिए। इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा जी, सेवन प्लस सिक्सटीन, इसको ऐड करके लिख लीजिए। और न्यूट्रॉन कितना हो जाएगा, तो सेवन प्लस सिक्सटीन, तो सबके सब आपको इक्वल है, ठीक है, ठीक है। तो आप आसानी से लिख लीजिए, ये कितना हो गया, थ्री हो गया, और ये तेईस तेईस सब में आ गया। तो देख पा रहे हो कितना आसान है आपको ये सारा कैलकुलेशन। और चलिए एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास है एच टू ओ टू, ठीक है। तो अब देखिए H two O two hydrogen peroxide है, अब इस पर कोई चार्ज नहीं है तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल बोलेंगे हम लोग, ठीक है। अब आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि किससे बना है। देखो दो हाइड्रोजन से बना है और आपका दो ऑक्सीजन से बना है, हाँ या ना। अब इन दोनों के लिए मैं कैलकुलेशन सेम करूंगा, ठीक है जी। अब आपको ये मालूम है कि इसका जेड एट होता है और ये ऊपर सिक्सटीन होता है जी, इसका जेड वन होता है, इसका ऊपर वन होता है। तो यहाँ पे जेड तो आपका वन हो गया, प्रोटॉन कितना हो जाएगा जी, तो वन हो जाएगा, दो है एटम तो इसके लिए फिर दो लिख देता हूँ मैं। इलेक्ट्रॉन कितना होगा, जितना प्रोटॉन है तो दो से मल्टीप्लाई कर दे, दो से क्यों मल्टीप्लाई कर रहा हूँ कि नंबर दो है, है ना, एटम टू है इसलिए टू से एक का कैलकुलेट करके टू से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ। न्यूट्रॉन कितना है जी, जीरो, तो जीरो में टू से मल्टीप्लाई करोगे जीरो। यहाँ पे देखो जेड कितना है जी, एट है, प्रोटॉन कितना है तो एट होगा, दो से मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटीन हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन कितना है, एट है, टू से मल्टीप्लाई कर दो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। न्यूट्रॉन कितना है जी, एट है, टू से मल्टीप्लाई कर दो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिए, कितना आसान है। अब यहाँ पे प्रोटॉन कैसे निकालोगे, तो प्रोटॉन यहाँ देखो टू है और प्लस यहाँ सिक्सटीन है, दोनों को ऐड कर दो एटीन हो गया। इलेक्ट्रॉन कितना है जी, तो टू है और प्लस सिक्सटीन है, कितना हो गया, एटीन हो गया। और न्यूट्रॉन कितना है, तो यहाँ पे जीरो है और प्लस यहाँ पे सिक्सटीन है, तो ये कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया। तो आप इस तरीके से कोई भी मॉलिक्यूल्स अगर दिया हुआ है तो उसके अंदर आप इस तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत आसानी से हम लोग उसका कैलकुलेशन कर सकते हैं। आइए और एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, जितना आप एग्जाम्पल करोगे उतना ही आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। तो आइए अब हम एग्जाम्पल करने जा रहे हैं। अब मैं H two S O four ले रहा हूँ, ठीक है, H two S O four. अब देखिए H two S O four में क्या क्या है, मैं अब इसको सिंपली ऐसे लिख देता हूँ। देखिए इसमें दो एच है, हाँ या ना, इसमें एक एस है, हाँ या ना, और इसमें कितना ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन है, one two three and four, ठीक है जी। तो मैं अब इनके लिए कैलकुलेशन करता हूँ जी, इनके लिए कैलकुलेशन करता हूँ। इसके लिए जेड की वैल्यू कितना लिखूंगा, वन, इसके लिए पी का वैल्यू कितना लिखूंगा, वन इंटू टू, तो ये कितना हो जाएगा टू। इसके लिए ई का वैल्यू कितना लिखूंगा, वन इंटू टू, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा टू, ठीक है। अब इसके लिए एन का वैल्यू कितना लिखूंगा, तो इसके लिए एन का वैल्यू जीरो इंटू टू, तो ये आपका हो गया टू जीरो। अब सल्फर के लिए देखिए, सल्फर के लिए जेड का वैल्यू कितना होता है सिक्सटीन, ठीक है, तो पी का वैल्यू कितना हो जाएगा जी सिक्सटीन, तो ई का वैल्यू कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो एन का वैल्यू कितना होता है बत्तीस होता है इसके लिए, तो सोलह एन की वैल्यू होगी। अब इनके लिए लिखता हूँ जी, इनके लिए जेड की वैल्यू कितनी होती है एट, ठीक है, ई का वैल्यू कितना होता है एट, पी का वैल्यू कितना होता है एट, और एन की वैल्यू कितना होता है एट। अब इन सब में क्या करिए, चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, चार है, चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये सब के सब बत्तीस हो गए, ये सारे के सारे बत्तीस है, ठीक है। यानी प्रोटॉन अगर देखिएगा तो प्रोटॉन कितने हो गए, तो प्रोटॉन हो गए हाइड्रोजन का दो प्लस सल्फर का सिक्सटीन और प्लस बत्तीस किसका जी, ठीक है, सबको ऐड कर दीजिए। तो सबको ऐड करिएगा तो कितना हो गया, ये छः और दो आठ दस हो गया और तीन एक चार एक पाँच, ये फिफ्टी हो गया। इलेक्ट्रॉन भी कितना हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन भी फिफ्टी हो जाएगा।
और न्यूट्रॉन की अगर बात करते हो तो न्यूट्रॉन आप क्या देखोगे, यहाँ पे जीरो हो गया और प्लस ये सिक्सटीन हो गया और प्लस ये थर्टी टू हो गया। तो ऐसे केस में अगर आप देखोगे तो ये एट हो गया और ये फोर फोर्टी एट आपका यहाँ पे न्यूट्रॉन हो गया। तो आप ये आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। आपको बस चीज़ों को समझ में आना चाहिए, ठीक है। बातें जब समझ में आ जाएंगे तो आपको हमेशा ये ईजी हो जाएगा। तो इसलिए जब भी देखिए, एक मैं हमेशा हर एक बच्चों से ये बोलता हूँ कि जब भी आप लेक्चर देखिए, जब भी आप लेक्चर किसी भी लेक्चर्स को आप सुनते हो, ठीक है, जब भी आपको कोई टीचर पढ़ा रहा है तो आपका जो ध्यान होना चाहिए वो एकदम फोकस्ड होना चाहिए, आप फोकस्ड होने चाहिए, यानी वहाँ पे हंड्रेड परसेंट अंडरस्टैंडिंग मोड में आपको रहना है, वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट अंडरस्टैंडिंग मोड में रहना है, ठीक है। आपको हंड्रेड परसेंट चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है, ये बात ध्यान सुन लीजिए। अगर आप हंड्रेड परसेंट अंडरस्टैंड नहीं करोगे तो फिर आपको दिक्कत आने वाली है। फिर क्या करना है, फिर आपको नोट डाउन करना है, जो भी आपको टीचर्स पढ़ा रहे हैं उसके नोट्स को लिखने होंगे। फिर क्या करना है, घर पे जाके, ये आपका वर्क फ्रॉम होम है, ठीक है, ये आपका होमवर्क जिसको आप बोल सकते हो, मतलब आप घर पे जाके, ठीक है, घर पे जाके, ये मैं आपका घर बना रहा हूँ, ठीक है, घर पे जाके उस नोट्स का क्या करना है, उस नोट्स को रिवाइज करना है, ठीक है, उस नोट्स को रिवाइज करना है और उस पर क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। उस नोट्स पे क्या करना है जी, जो भी क्वेश्चंस होंगे उस कॉन्सेप्ट पे बेस आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे उसको सॉल्व करने हैं। इतने चीज को अगर आप कर देते हो, ये इतने प्रोसेस में अगर ला देते हो तो आपके लिए स्टडी आसान हो जाएगी जी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो ये बात को आप समझिए। अब देखिए इसी क्वेश्चंस को अगर आपसे पूछा जाए तो सेंटेंस में भी इस क्वेश्चंस को बनाया जा सकता है, बहुत आसानी से आप उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। क्या सेंटेंस में आपसे क्वेश्चन दिया रहेगा कि आपके पास एक एलिमेंट है, ठीक है, आपके पास क्या है जी, एक एलिमेंट है, ठीक है। अब इस एलिमेंट में आपको प्रोटॉन दिया गया, ठीक है, प्रोटॉन कितना दिया गया, मान लीजिए कि प्रोटॉन आपको कितना दिया गया, सिक्सटीन दिया गया, ठीक है। तो आपसे पूछेगा क्या कि आप इस एलिमेंट का सिंबल बताओ, आप इस एलिमेंट का क्या बताओ, आप इस एलिमेंट का सिंबल बताओ। तो इस एलिमेंट का सिंबल क्या होगा, तो आपको अब देखिए, आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो किसी भी एलिमेंट को अगर पहचानना है, किसी भी एलिमेंट को अगर आपको पहचानना है तो उसका जेड निकालने आना चाहिए आपको। जेड जो होता है वो यूनिक कैरेक्टर होता है किसी भी एलिमेंट का, किसी दो डिफरेंट एलिमेंट्स का जेड इक्वल नहीं होता है। तो अगर आपको क्या करना है, किसी भी एलिमेंट के सिंबल को पहचानना है तो आपको सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना चाहिए, जेड। अब देखिए हमने क्या बताया, फॉर एनी कंडीशन, किसी भी कंडीशंस में जेड हमेशा इक्वल होता है किसके जी, पी के, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, जेड हमेशा किसके इक्वल होता है, पी के। तो पी आपको यहाँ पे क्या हो गया, पी जब आपका क्या हो गया, पी आपका यहाँ पे दिया हुआ है सिक्सटीन, तो जेड की भी वैल्यू कितनी हो गई, सिक्सटीन। अब बताओ जेड की वैल्यू सिक्सटीन किसके लिए होता है, तो भाई जेड की वैल्यू सिक्सटीन होता है सल्फर के लिए, ठीक है। तो सल्फर का आपका हो गया, तो सल्फर का सिंबल आप लिख सकते हो। सल्फर को कैसे लिखोगे, सल्फर को लिखोगे एस, नीचे सिक्सटीन देना और ऊपर क्या लिख देना, थर्टी टू लिख देना, ठीक है। तो आप इस तरीके से आप आसानी से उसको कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी आपसे पूछा जा सकता है, या आपसे एटॉमिक नंबर, अ, नंबर दिया हो, न्यूट्रॉन का नंबर आपको दिया गया है तो मास नंबर भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आइए उस पर क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आपके पास कोई एक एलिमेंट है, ठीक है, और इस एलिमेंट के हम लोग एटम के बारे में अगर बात करें, ठीक है, मान लीजिए कि इसका जेड दिया गया है, इसका जेड मान लीजिए कि आपको दिया गया है कितना, मान लेते हैं फिफ्टीन आपको दिया गया, ठीक है। तो आपसे क्या पूछेगा, आपसे पूछेगा कि इसका एन की वैल्यू जो है अगर दिया हो, अगर इसकी एन की वैल्यू अगर मान लीजिए कि दिया हुआ है और एन की वैल्यू आपको मान लीजिए दिया गया कितना, 16, ठीक है, तो आपसे पूछेगा क्या कि आप इसका ए कैलकुलेट करो, आप इसका क्या करो, ए कैलकुलेट करो और आप इसका सिंबल बताओ, ठीक है, आप इसका क्या बताओ, सिंबल बताओ, ठीक है। तो आप इसको कैसे करोगे, तो देखो जी, जेड जो है ये हमको बहुत सारा इंफॉर्मेशन देता है। तो जेड जो होता है वो यूनिक कैरेक्टर होता है किसी भी एलिमेंट का। तो एक्स आपको मालूम है, जेड, ए आपको निकालना है, जेड आपके पास मालूम है, तो जेड जो होता है वही तो पी होता है ना, तो पी का वैल्यू भी कितना हो गया, 15 हो गया, हाँ या ना। अब देखिए अगर आपको ए निकालना है तो ए का फॉर्मूला हमने बोला था ऑलवेज कभी भी निकाल सकते हो, अगर आपको एन का वैल्यू मालूम हो और पी का वैल्यू मालूम हो तो आप क्या करोगे, 15 और प्लस 16 करोगे तो कितना आ जाएगा, 31। अब आप सिंबल क्या लिखोगे, अब यहाँ से देखो जेड 15 हो गया, तो जेड 15 हो गया तो ये किसके लिए होता है, फॉस्फोरस के लिए, तो यहाँ पे आप 15 लिख दो और ऊपर क्या लिख दो, 31 लिख दो। तो आप क्या देख पा रहे हो कि आपको अगर जेड का वैल्यू पता चल गया तो आप वहां से पी कैलकुलेट कर सकते हो, एन का वैल्यू मालूम है तो ए निकाल सकते हो और इस तरीके से सिंबल दे सकते हो। तो अगर आपको किसी भी एलिमेंट का सिंबल बताना है तो सिंबल बताने के लिए आपको ये बात ध्यान रखना चाहिए कि आपको हमेशा और हमेशा जेड का यूज करना चाहिए। जेड जो होता है किसी भी दो डिफरेंट एलिमेंट्स का सेम नहीं होता है, तो इसलिए इस चीज को आपको ध्यान में रखना होगा। तो आइए एक क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे करते हैं। अब ये क्वेश्चन देखिए कुछ, अ, अलग टाइप का है, ठीक है, और कैसे हम लोग यहाँ पे अप्रोच लगाएंगे उस बात को हम लोग समझते हैं। क्या क्वेश्चन है पहले देखते हैं। बोला है कि if the mass of neutron is doubled and the mass of an electron is halved, then find out the new atomic mass of C six twelve and the percentage by which it is increased, ठीक है जी। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पे आपको अब समझना है, क्या समझना है वो देखिए यहाँ पे। देखिए सबसे तो पहले आप इस सिंबल को लिखिए कि आपके पास है क्या, तो हमारे पास सी सिक्स है और एच ट्वेल्व है। तो आप अगर यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से इस पर कोई चार्ज नहीं है, ये हमारा कैसा है जी, ये हमारा न्यूट्रल है। और हमें मालूम है कि जब कोई भी स्पीसीज न्यूट्रल होता है तो वहाँ पे Z equals to P होता है और P equals to ही E होता है। तो अगर मैं यहाँ इलेक्ट्रॉन का नंबर निकालूं तो इलेक्ट्रॉन का नंबर कितना होगा, 6 होगा, है ना। अब देखिए एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा कि जो आपका मास होता है किसका, इलेक्ट्रॉन का, थोड़ा सा ये देखना पड़ेगा, मास ऑफ एन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर देखिएगा तो ये होता है 9.1 point one into ten to the power minus thirty one, नहीं इसको हम लोग नेग्लिजिबल लेंगे, यहाँ पे क्या लेंगे, नेग्लिजिबल, ठीक है, क्योंकि बहुत छोटा मास होता है, ठीक है। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे प्रोटॉन की बात करूं, नंबर ऑफ प्रोटॉन की बात करूं, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना है, 6 है। और देखिए एक प्रोटॉन का अगर मास देखिएगा तो वन प्रोटॉन का मास जो होता है वन एम यू होता है, तो सिक्स प्रोटॉन का मास कितना हो जाएगा, सिक्स एम यू हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। उसी तरीके से न्यूट्रॉन की अगर बात करेंगे तो न्यूट्रॉन भी यहाँ पे सिक्स होगा और एक न्यूट्रॉन का मास कितना होता है, वन एम यू होता है, तो सिक्स का कितना हो जाएगा, सिक्स एम यू हो जाएगा।
ठीक है। अब यहाँ पे ये तो आपको एक्चुअल मास निकल गया किसमें, सी सिक्स एच ट्वेल्व में। लेकिन अगर आप क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग बोलोगे, अगर आप क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग बोलिएगा तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको क्या बोला जा रहा है कि जो इसका मास है, ठीक है, वो मास न्यूट्रॉन का जो मास है वो कितना हो रहा है, डबल हो रहा है, ठीक है। अब ध्यान से समझो, अब अगर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस अगर हम देखें तो अब देखिए यहाँ पे अगर मैं एटॉमिक मास इसका निकालूं तो एटॉमिक मास कितना आएगा, सिक्स प्लस सिक्स, और वो हमारा कितना आ रहा है, ट्वेल्व एम यू आ रहा है, हाँ या ना, ठीक है। अब ये तो हमारा एक्चुअल कंडीशंस है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस अगर आप देखोगे, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस अगर हम देखेंगे तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस आपको दिया जा रहा है कि अगर आप मास को डबल कर दें, यानी अब यहाँ पे न्यूट्रॉन के मास को आपको क्या लेना पड़ेगा, सिक्स एम यू पहले से था और टू कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व एम यू. तो यहाँ पे अब न्यूट्रॉन का मास कितना हो गया, ट्वेल्व एम यू हो गया। अच्छा, एक्चुअली क्या है, इलेक्ट्रॉन जो होता है उसका मास नेग्लिजिबल है, तो इसको यहाँ पे हमको कंसीडर ही नहीं करना है, ठीक है। तो अब आपके पास क्या आ गया, अब आपके पास जो टोटल मास यहाँ निकालोगे, अब यहाँ पे जो नया कार्बन बनेगा उस नया कार्बन का मास कैसे लिखोगे, तो ट्वेल्व कहाँ से आएगा, न्यूट्रॉन से, प्लस सिक्स कहाँ से आएगा आपको, प्रोटॉन से, प्रोटॉन में तो कोई चेंज हो नहीं रहा है, तो ये आपका हो गया एटीन ए एम यू, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे क्या देख पा रहे हो कि जो आपका मास आया, अब आपको बोल रहा है कि जो, अ, न्यू एटॉमिक मास जो कार्बन का होगा वो न्यू एटॉमिक मास कितना हो गया, वो आपका हो गया एटीन। अब ये परसेंटेज क्या हुआ, बढ़ा या घटा, तो देखिए पहले इसका ट्वेल्व था, अब ट्वेल्व से एटीन हो गया, तो परसेंटेज हमें इंक्रीज निकालना है। परसेंटेज इंक्रीज अगर हम निकालेंगे किसका, मास का, तो ये हमारा वैल्यू कैसे लिखोगे, तो आया हुआ है मतलब जो न्यू एटॉमिक मास आएगा ऐसे लिखेंगे, एटॉमिक मास जो न्यू है, ठीक है, इंक्रीज में ऐसे निकालेंगे, माइनस जो एटॉमिक मास ओल्ड है, ठीक है, ओल्ड है, और आपको डिवाइडेड बाई क्या करना पड़ेगा, एटॉमिक मास ओल्ड है और इनटू आपको हंड्रेड करना पड़ेगा। तो बताइए न्यू एटॉमिक मास क्या आएगा, एटीन माइनस पुराना क्या है जी ट्वेल्व, डिवाइडेड बाई पुराना क्या है ट्वेल्व, इंटू क्या है जी हंड्रेड। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए ना, तो या एटीन में से ट्वेल्व या सिक्स डिवाइडेड बाई टू इंटू आपका क्या हो गया, हंड्रेड हो गया। और इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो यहाँ पे हमारा ट्वेल्व है, तो इसको सॉल्व कर दीजिए, इसको इसको काट दीजिए तो टू से जाएगा और यहाँ से यहाँ काट दीजिए तो फिफ्टी हो जाएगा। यानी आपका जो मास है वो फिफ्टी परसेंट से क्या हो गया जी, इंक्रीज हो गया, ठीक है। क्या आई होप ये बात आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे दो कंडीशंस था, ठीक है, एक कंडीशंस पहले आपको दिया गया था और दूसरे कंडीशंस में बोला जा रहा है कि अगर आप न्यूट्रॉन के मास को डबल कर देते हैं तो जो नया मास आएगा वो नया मास क्या होगा, तो वो नया मास हमने ये लिख दिया। यानी ऐसे कंडीशंस में अब आप सिंबल अगर लिखोगे तो नीचे सिक्स लिखोगे तो ऊपर आपको क्या लिखना पड़ेगा, एटीन लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कंडीशन है और ऐसा करने से जो मास है वो इंक्रीज कर गया है फिफ्टी परसेंट से। चलिए तो अब एक नया क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं और क्वेश्चन में मेंशन है कि if the mass of neutron is doubled and that of proton is half, the molecular mass of H two O contain hydrogen, जिसका यहाँ पे दिया गया है एटॉमिक नंबर और मास नंबर, और ऑक्सीजन का भी दिया गया है एटॉमिक नंबर मास नंबर, तो क्या होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे इनका जो मॉलिक्यूलर मास है वो किस तरीके से हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए यहाँ भी वही कॉन्सेप्ट है। पहली बात देखिए कि अगर आपको कोई भी मॉलिक्यूल दिया है, जैसे मान लीजिए आपके पास एच टू ओ है, तो देखिए एच टू ओ कैसे मिलकर बना है, तो ये दो हाइड्रोजन आपस में मिला हुआ है और एक ऑक्सीजन आपस में मिला हुआ है। अब इनका मास अगर आप निकालते हैं, ठीक है, इनका मॉलिक्यूलर मास निकालते हैं, मॉलिक्यूल्स का जब मास निकालते हैं, एटम के मास को हम लोग मास नंबर या एटॉमिक मास बोलते हैं, लेकिन अगर मॉलिक्यूल्स के मास को अगर आप निकालते हो तो मॉलिक्यूल के मास को निकालने के लिए जितने भी एटम है उनके मास को ऐड करना पड़ेगा। तो इनका मास वन है, इनका मास नंबर ये है और इनका सिक्सटीन है, तो ये one plus one plus sixteen, तो ये आपका कितना हो जाएगा एटीन, ठीक है। तो मैं इनको एटीन एम यू लिख देता हूँ, ठीक है, क्लियर है। तो ये इनका मॉलिक्यूलर मास हमने, एक मॉलिक्यूल ऑक्सीजन का मास हमने क्या कर लिया, कैलकुलेट कर लिया। अब देखिए अगर आप यहाँ पे प्रोटॉन की बात करते हैं, ठीक है जी, अगर आप इस मॉलिक्यूल्स में प्रोटॉन की बात करते हैं तो प्रोटॉन यहाँ पे कितना है जी, कितना यहाँ पे हाइड्रोजन है, दो है, तो यहाँ पे दो प्रोटॉन है और दो प्रोटॉन है तो इसका मास कितना हो जाएगा, टू एम यू हो जाएगा, हाँ या ना। अब देखो यहाँ पे अगर आप न्यूट्रॉन की बात करते हो तो पानी के अंदर न्यूट्रॉन की अगर बात करते हो तो न्यूट्रॉन तो हाइड्रोजन में होता नहीं है, ऑक्सीजन में होता है, और ऑक्सीजन में न्यूट्रॉन एट होता है, अभी हमने बात किया, तो इसका मास निकालोगे तो एट एम यू हो जाएगा, हाँ या ना। ये हमारा पहला कंडीशन है, ठीक है। अब क्वेश्चंस में क्या दे रहा है, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखो, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या दे रहा है कि जो आपका प्रोटॉन हो रहा है, प्रोटॉन का जो मास है वो डबल हो रहा है, प्रोटॉन का मास जो डबल हो रहा है मतलब क्या यहाँ पे आपका एट था, इसमें आप टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना हो गया आपका, हो गया सिक्सटीन एम यू, हाँ या ना, ठीक है जी। और जो आपका, सॉरी ये न्यूट्रॉन है जी, ये आपका क्या है जी, ये न्यूट्रॉन है, दिस इज न्यूट्रॉन. और प्रोटॉन का जो मास दे रहा है वो हाफ हो रहा है, ठीक है, कितना हो रहा है, प्रोटॉन हमने यहाँ पे गलत निकाला है जी, ये प्रोटॉन थोड़ा सा गलत निकल गया, कैसे, प्रोटॉन देखिए यहाँ पे कितना, दो इसके पास और आठ इसके पास, तो दस हो गया ना, तो ये हो गया दस एम यू, ठीक है जी, ये बात याद रखिए। तो यहाँ पे बोल रहा है कि जो प्रोटॉन का जो मास है वो प्रोटॉन का मास आधा हो रहा है, हाफ हो रहा है, तो आप क्या करोगे, टेन था और टेन का क्या कर दोगे, आधा कर दोगे, तो ये कितना हो जाएगा, फाइव एम यू हो गया, हाँ या ना। अब इन दोनों को अगर ऐड कर देते हो, अब इन दोनों को क्या करते हो, इन दोनों को आप ऐड करते हो तो मॉलिक्यूलर मास निकल जाता है पानी का। मॉलिक्यूलर मास अगर आप देखोगे पानी का तो कितना हो जाएगा, तो मॉलिक्यूलर मास निकालो तो सिक्स और फाइव एलेवन और ये हो गया आपका ट्वेंटी वन एम यू, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या निकालना है, आप यहाँ पे आप परसेंटेज से निकाल सकते हो कि कितना बढ़ा कितना घटा, ठीक है। तो अगर मैं परसेंटेज निकालूंगा <clears throat> तो परसेंटेज इंक्रीज मैं निकाल सकता हूँ इनके मॉलिक्यूलर मास का। कैसे, फाइनल कितना आया ट्वेंटी वन, इनिशियल कितना था जी एटीन, डिवाइडेड बाई कितना था जी एटीन, इंटू कितना हो जाएगा हंड्रेड। तो आप यहाँ से कैलकुलेट कर लो, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा एटीन, ये हो जाएगा आपका हंड्रेड, इसको कट करो ये हो जाएगा सिक्स, ये हो गया हंड्रेड अपॉन सिक्स, ठीक है। अब हंड्रेड अपॉन सिक्स को सॉल्व कर लो तो हंड्रेड डिवाइडेड बाई अगर सिक्स करोगे तो आपका वैल्यू कितना आएगा, हंड्रेड डिवाइडेड बाई सिक्स करो इसको, हंड्रेड डिवाइडेड बाई सिक्स, ठीक है, तो ये आएगा sixteen point six six percent आपका वैल्यू क्या हो जाएगा जी, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। यानी आप <clears throat> देखोगे कि जो पानी का जो मास है, वाटर मॉलिक्यूल जो है उसका जो मास है, ऐसे चेंज करने से उसका मास इतना से क्या हो जाएगा जी, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो आइए हम एक और क्वेश्चन देख रहे हैं और ये भी उसी तरीके से क्वेश्चन है, ठीक है। बोला है कि the mass of proton is doubled and that of neutron is halved, the molecular weight of CO2 consisting of only C12 and oxygen 16 atom will be. तो देखिए यहाँ भी आपको वैसे ही करना है। पहले तो आप CO2 ले लीजिए, तो देखिए CO2 ले लीजिए। अब CO2 का अगर हम मॉलिकुलर मास निकालें तो देखिए यहाँ पे C है प्लस ऑक्सीजन है प्लस ऑक्सीजन है, तो अगर हम इसका मॉलिकुलर मास निकालें, ठीक है, अगर मैं इसका मॉलिकुलर मास या मॉलिकुलर वेट निकालूं तो इसका तो 12 हो गया, इसका 16 हो गया और इसका भी 16 हो गया, तो इसको मैं लिख सकता हूँ कितना जी, 44 AMU, ठीक है। अब यहाँ पे प्रोटॉन की बात करिए तो प्रोटॉन कितना है, तो कार्बन में प्रोटॉन कितना है जी, 6 है, और प्लस ऑक्सीजन में कितना प्रोटॉन है, तो एक ऑक्सीजन में 8 प्रोटॉन होगा, ऊपर हमने ऐसा बता दिया है तो वहाँ से आप देख सकते हो। तो दो ऑक्सीजन में 16 हो गया, तो ये कितना हो गया 22, तो ये 22 AMU मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। न्यूट्रॉन की अगर बात करूँ तो यहाँ भी 6 और यहाँ भी 16, तो ये भी आपका कितना हो गया 22 AMU हो गया। ये आपके पुराने कंडीशंस में है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस देख लीजिए। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस अगर आप देखेंगे तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस क्या बोल रहा है कि जो मास ऑफ प्रोटॉन है डबल हो रहा है, यानी प्रोटॉन का जो मास है पहले कितना था 22 और इंटू टू कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा 44 AMU हो गया, हाँ या ना, ठीक है। अब जो आपका न्यूट्रॉन का मास है, न्यूट्रॉन का मास हाफ हो रहा है, यानी 22 डिवाइडेड बाई 2, ये कितना हो जाएगा जी 11 AMU हो गया। तो अब आप यहाँ पे इनका मॉलिकुलर मास निकाल सकते हो क्या, तो मॉलिकुलर मास अगर आप निकालोगे तो ये 44 प्लस 11 ये आपका कितना हो जाएगा 55। अब आप क्या करोगे, अब आप परसेंटेज निकालोगे, तो परसेंटेज चेंज यानी percentage increase in molecular mass निकालोगे तो जो नया एटॉमिक मास है, atomic mass new minus atomic sorry molecular mass new, molecular mass old divided by molecular mass old into hundred, हाँ या ना। तो देखो कितना है 55 minus forty four divided by forty four into hundred, solve करो ये कितना हो जाएगा 11 divided by forty four into hundred, solve करो ये 4 से जाएगा और ये 25 से जाएगा, तो इसका जो मॉलिकुलर मास है वो 25% से क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। तो आइए अब हम लोग एक नए क्वेश्चन को देख रहे हैं और इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया देखिए, बोला है कि if number of neutron is doubled and number of electron is halved in one atom of oxygen, then find the new mass number and the percentage change in the mass number. ठीक है जी, तो आइए अब हम इसको समझते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले आप ऑक्सीजन लीजिए। अब देखिए ऑक्सीजन का जेड कितना होता है 6 और इस सॉरी 8 होता है जी, कितना होता है 8। ठीक है, तो 8 लिखिए यहाँ पे, और ऊपर कितना होता है जी 16 होता है। तो यहाँ से आपको क्या पता चल गया, यहाँ से आपको जेड का वैल्यू पता चल गया 8 है जी, और ये न्यूट्रल है तो प्रोटॉन और जेड तो इक्वल ही होता है, electron proton के इक्वल हो जाएगा 8 हो गया। न्यूट्रॉन निकालोगे तो न्यूट्रॉन आपको कितना हो गया 8 हो गया।
ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस अगर आप देखें, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस अगर आप यहाँ पे देखें तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस अगर आप देखते हैं तो आपसे बोला जा रहा है कि जो आपका न्यूट्रॉन है वो डबल हो गया, तो यहाँ पे एट था और एट का डबल करोगे तो कितना आ जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। और जो आपका इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन कितना है जी, तो वो इलेक्ट्रॉन आपका हाफ हो रहा है, कितना हो रहा है, हाफ हो रहा है। तो जब इलेक्ट्रॉन हाफ हो रहा है इसका क्या मतलब हुआ कि जो पहले से आपका है, तो इलेक्ट्रॉन का देखिए मास पे तो कोई अंतर होता नहीं है, तो आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को हाफ कर दीजिए, उससे कोई लेना देना नहीं है। तो इलेक्ट्रॉन कितना हो गया यहाँ पे, हाफ हो गया। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है क्या कि न्यू मास नंबर आपसे पूछा जाए, तो देखिए तो इलेक्ट्रॉन का कोई खास इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन मैं इलेक्ट्रॉन यहाँ निकाल रहा हूँ, तो एट डिवाइडेड बाई टू, तो ये कितना हो गया फोर। अब इसका मास नंबर निकालते हो तो ए को कैसे लिखते हो, ए को लिखते हो पी प्लस एन, ठीक है। तो पी कितना है जी, एट है, और ये कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया, तो ये कितना हो गया, ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है। अब परसेंटेज चेंज कैसे निकालते हो, परसेंटेज चेंज निकालने के लिए परसेंटेज चेंज इन मॉलिक्यूलर, तो परसेंटेज इंक्रीज हो रहा है यहाँ पे मॉलिक्यूलर मास में, तो यहाँ पे आप लिखोगे नया वाला एटॉमिक मास 24 माइनस पुराना वाला 16 डिवाइडेड बाई 16 इंटू हंड्रेड। सॉल्व करो तो ये हो जाएगा 8 डिवाइडेड बाई 16 इंटू हंड्रेड। इसको सॉल्व कर लो, ये हो गया 2, इसको इसको सॉल्व कर लो, ये हो गया 50। तो आपका कितना हो जाएगा, 50% से आपका वैल्यू क्या हो जाएगा जी, इंक्रीज हो जाएगा। कितना से इंक्रीज हो जाएगा, 50% से आपका वैल्यू क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो आइए एक सिंपल सा क्वेश्चन हम लोग करते हैं, और यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है कि आपके पास एक ऑक्सीजन एटम है और इसमें एट इलेक्ट्रॉन्स है, एट प्रोटॉन्स है एंड एट इलेक्ट्रॉन्स है। तो आपको इसका मास नंबर कैलकुलेट करना है। तो देखिए जी, हम लोग एक फार्मूला जानते हैं मास नंबर, ठीक है, और मास नंबर को हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, ए से डिनोट करते हैं। तो मास नंबर ए को कैसे लिखते हो, number of proton plus number of neutron. अब यहाँ पे प्रोटॉन का वैल्यू दिया है और न्यूट्रॉन का भी वैल्यू दिया है, तो ये वैल्यू कितना हो गया, सिक्सटीन, ठीक है। तो आप यहाँ पे सिक्सटीन ए एम यू लिख लीजिए, ठीक है। तो यानी इसका सिंबल लिखोगे तो कैसा होगा, नीचे एट होगा और ऊपर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे यहाँ पे पूछा जाता है। तो ये तो हमने सिंपल सा एक क्वेश्चंस कर लिया और जिसमें आपको इस तरीके से बातें की जाएगी। तो आपने यहाँ पे क्या देखा कि यहाँ पे कौन कौन से फॉर्मूले यूज हो रहे हैं, वो सारी बातों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने अभी कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला पढ़ा, उसको हम समराइज करते हैं, इंपॉर्टेंट फार्मूला, ठीक है। अब देखिए इंपॉर्टेंट फार्मूले में आपने पढ़ा, फर्स्ट जो फार्मूला पढ़ा, ठीक है, वो क्या पढ़ा, for neutral atom, for neutral atom. कोई भी आपके पास अगर न्यूट्रल एटम दिया हुआ है, ठीक है, तो न्यूट्रल एटम के लिए आपको ये फार्मूला यूज करना है, Z equals to P equals to E, ठीक है, ये फार्मूला आपको यूज होगा।
ठीक है। दूसरा फॉर्मूला हमने यहाँ पे क्या देखा, सेकेंड फॉर्मूला देखा, for any conditions, for any conditions, किसी भी कंडीशन में, ठीक है, जो आपका जेड होगा, जो आपका जेड होगा वही आपका क्या होगा जी, पी होगा। ये याद रखिएगा, जो आपका जेड होगा वही आपका क्या होगा, पी होगा। दूसरी बात कि जो ए होगा यही आपका क्या होगा, एन प्लस पी होगा। ये भी आप किसी भी कंडीशंस में यूज कर सकते हैं, ठीक है, याद रहेगा। और क्या पढ़ा, अब मान लीजिए कि आपको कुछ अलग तरीके का कंडीशन दिया जा रहा है तो वहाँ के लिए, तो वहाँ के लिए आपको, आपको परसेंटेज चेंज निकालने के लिए पूछा जाएगा, percentage change in mass number या मॉलिक्यूलर मास जो भी होगा, मास नंबर। तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, जो एटॉमिक मास न्यू आएगा उसमें आपको एटॉमिक मास ओल्ड से क्या करना है, माइनस करना है, divided by atomic mass old से डिवाइड करना है और इंटू हंड्रेड करना है, ठीक है, ठीक है जी। या इसी को आप लिख सकते हो, फाइनल जो आएगा, जो इनिशियल होगा उसको माइनस करना है, इनिशियल से डिवाइड करना है, इंटू हंड्रेड करना है, ठीक है। अगर यही मॉलिक्यूल्स रहे, अगर यही आपका क्या रह जाएगी, मॉलिक्यूल्स रहे, तो percentage change in molecular mass भी आप निकाल सकते हो, percentage change in molecular mass, ठीक है। तो उसमें भी आपको यही देना है, क्या, molecular mass new minus molecular mass old divided by molecular mass old into hundred करना है, ठीक है। या अगर आप चाहो तो M final minus M initial divided by M initial, मतलब molecular mass initial into hundred करना है, ठीक है। तो आप इस तरीके से ये फॉर्मूले का यूज करके न्यूट्रल एटम्स के लिए हमने यहाँ पे अभी बात की है, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो डिस्कस करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे किसके बारे में, आयंस के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और आयंस कितने टाइप्स के होते हैं, किटायन, एनायन, और उसमें हम लोग किस तरीके से electron, proton, neutron का कैलकुलेशन करते हैं, वो सारा चीज़ हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। आज के लिए हम लोग यहीं रखते हैं, आप वीडियो को देखिए और बार-बार इसका प्रैक्टिस करिए, ठीक है। Thank you, okay.